कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल Sasural Simar Ka season 2 में हमें धमाकेदार मेलोड्रामा देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हम एपिसोड के शुरुआत में ही देखते हैं कि Simar है जो आरव से बात नहीं करती है और वो आरव कहता है कि तुम बड़ी माँ की बातों की वजह से बीच में दीवार खड़ी करने की कोशिश कर रही हो, हमारे पास बस 9 दिन बचे हैं और उसमें मुझे तुमसे किया हुआ वादा पूरा करना है। आरव काफ़ी इमोशनल हो जाता है। तभी Simar कहती है कि हाँ, मुझे पता है आरव जी की शादी के बस अब 9 दिन ही बचे हैं और मुझे सब याद है। और इसी दौरान दोनों के बीच हमें एक क्यूट मोमेंट देखने को मिलता है, दोनों ही खुश हो जाते हैं। वेल, हम आगे देखते हैं कि रीमा Vivaan को अपनी मेहंदी दिखाती है और कहती है इससे पहले कभी भी मेहंदी इतनी डार्क नहीं हुई, एकदम काला। तभी Vivaan कहता है कि एकदम सही कहा, काला क्योंकि चोर का रंग भी तो काला होता है ना। आगे हम देखते हैं कि Simar पूजा की सामग्री चेक करती है लेकिन चंदन की लकड़ी नहीं होती है। Simar अपनी माँ को कॉल करती है लेकिन कोई भी फ्री नहीं होता है। तभी Simar की माँ कहती है कि मैं गगन को भेज देती हूँ चंदन की लकड़ी को लेकर। तभी Simar कहती है ठीक है। आगे हम देखते हैं कि ललित कॉल करता है शोभा को और शोभा फ़ोन उठाती है और कहती है कि तू कहाँ है, घर आ। लेकिन यहाँ पर ललित है जो इनकार कर देता है घर आने से और कहता है कि अब मैं अच्छी नौकरी मिलने के बाद ही घर आऊँगा। आगे हम देखते हैं कि Vivaan की मॉम को कॉल आता है पुलिस का और वो कहता है कि आप किसी देवेश को जानती हैं, उसके स्टूडियो में उसका फ़ोन मिला है और कई दिनों से वो मिसिंग है और आपकी कॉल्स बहुत सारी पड़ी हुई हैं और इसीलिए मैं जान सकता हूं कि आपने इतना कॉल क्यों किया है उसे। तभी Vivaan की माँ बातों को घुमाते हुए कहती है जैसा कि आपको पता है कि बाय प्रोफेशन वो एक फोटोग्राफर है, तो मैंने उसे कुछ पिक्चर्स दी थी बनवाने के लिए। आगे हम देखते हैं कि रोहित जो है वो Simar की तरफ अपनी गंदी निगाहों से देखता रहता है, जहां Simar से बात करने की कोशिश करता है। आगे हम देखते हैं कि गगन Simar को चंदन की लकड़ी देने आता है। तभी Simar पूछती है कि आज अदिति की एंगेजमेंट है और आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तभी गगन कहता है क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे कुछ नहीं कहना है। आगे गगन निकलता है लेकिन उसकी बाइक ख़राब हो जाती है। आगे हम देखते हैं कि रोहित अदिति के कमरे में आ जाता है और उसके साथ अजीब हरकतें करता है। तभी अदिति गगन को देख लेती है, उसे लगता है कि गगन उसके लिए यहाँ पर आया है। वेल, अब ऐसे में देखना ये है कि क्या हो जाती है अदिति और रोहित की एंगेजमेंट। क्या गगन एक बार फिर से देगा अदिति का साथ? क्या Simar रोहित की असलियत को जान, जानने के लिए देखना ना भूले Sasural Simar Ka season 2। टेलीविजन की लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।